नमस्कार, chanakya ias academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। चलिए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं इस प्रश्न के साथ। प्रश्न है कि कोविड महामारी के आर्थिक प्रभाव के कारण बढ़ रही आर्थिक असमानता ने बच्चों को भी प्रभावित किया है, कैसे? और यह जो प्रश्न आपसे पूछा गया है यह संबंधित है आज के संपादकीय से। आज तीन संपादकीय को शामिल किया गया है, जिसमें पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है स्टार्स ए गुड स्टार्ट। इस संपादकीय को लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से और यह संपादकीय gs paper थर्ड में शामिल विषय आर्थिक एवं सामाजिक विकास के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। वहीं दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है बेस्ट वे आउट, इसे लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से और यह संपादकीय भी gs paper थर्ड में शामिल विषय आर्थिक एवं सामाजिक विकास के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। वहीं तीसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है चिल्ड्रन इन distress, इसे लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से और यह संपादकीय gs paper फर्स्ट में शामिल विषय सोशल इश्यूज के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इन प्रत्येक संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा करने से पहले हम यह देखते हैं कि कल जो प्रश्न पूछा गया था उसका सही जवाब क्या है। प्रश्न है कि भारत में विधि की किस प्रक्रिया को शामिल किया गया है? ए विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, बी विधि की सम्यक प्रक्रिया, सी ए और बी, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है सी ए और बी, मतलब विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, जिसका उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 में किया गया है। वहीं सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा विभिन्न मामलों में जो संविधान की व्याख्या की गई तो उसके अनुसार विधि की सम्यक प्रक्रिया भी भारत में विधि की प्रक्रिया में शामिल हो चुकी है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने पहले संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है स्टार्स ए गुड स्टार्ट और इसका आधार है स्टार्स प्रोजेक्ट, जिसकी मंजूरी हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा दी गई है। स्टार्स यानी कि strengthening teaching learning and result for states, और यह एक केंद्र प्रायोजित योजना है जिसका संचालन शिक्षा मंत्रालय के अधीन स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग के द्वारा किया जाएगा और इसमें विश्व बैंक भी शामिल है। स्टार्स प्रोजेक्ट के अंतर्गत छह राज्यों को शामिल किया गया है।
जो है हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, केरल और उड़ीसा। और इसका उद्देश्य छात्रों के बुनियादी पठन और गणितीय कौशल को बेहतर बनाना है। इसका अर्थ है कि छात्र अपनी मातृभाषा में सामान्य लेखन सामग्री को पढ़ सकें, वहीं सामान्य गणितीय जो सवाल हैं, चाहे वह जोड़ से संबंधित हो, घटाव से संबंधित हो या गुणा से संबंधित हो, उसको हल कर सके। उसके साथ ही वंचित समूह के छात्र और जो छात्राएं हैं उनकी शैक्षिक आवश्यकता को पूरा करना भी इसका उद्देश्य है। वहीं स्टार्स प्रोजेक्ट के अंतर्गत राष्ट्रीय मूल्यांकन केंद्र के स्थापना की बात भी कही गई है, जिसका नाम होगा परख। और परख स्कूल शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के अधीन एक स्वायत्त संस्था के रूप में कार्य करेगी। परख, जिसका पूरा नाम है performance assessment review and analysis of knowledge for holistic development. और इसका उद्देश्य है कि देश में जितने भी परीक्षा बोर्ड हैं, उन परीक्षा बोर्डों के जो मूल्यांकन प्रक्रिया है, उस मूल्यांकन प्रक्रिया को एक मानकता प्रदान करना। वहीं performance for international student assessment PISA, तो पीसा सर्वेक्षण जो कि 2022 में होने जा रहा है और उसमें भारत की भी भागीदारी होगी, तो इस भारतीय भागीदारी को वित्त पोषित करना स्टार्स प्रोजेक्ट का एक हिस्सा है। अब अगर एक नजर हम पीसा पर डालें तो पीसा को प्रारंभ किया गया था 2000 ईस्वी में आर्थिक सहयोग और विकास संगठन के द्वारा। इसके अंतर्गत परीक्षण किया जाता है 15 वर्षीय बच्चों के गणित और विज्ञान में उनके सीखने के स्तर का, और इसका आयोजन प्रत्येक 3 वर्ष में किया जाता है। इससे पहले भारत 2009 ईस्वी में पीसा सर्वेक्षण में शामिल हुआ था। अब यहां पर हम अगर शिक्षा के सीमाओं की बात करें, मतलब भारतीय शिक्षा की सीमाओं की बात करें, जिसका जिक्र संपादकीय में किया गया है, तो उसके अनुसार एक विरोधाभास है। विरोधाभास क्या? कि जहां कॉलेज में एडमिशन का कट ऑफ 100% है, वहीं असर की रिपोर्ट के अनुसार 2008 ईस्वी से सरकारी स्कूलों में जो सीखने का स्तर है उसमें लगातार गिरावट देखी जा रही है। वहीं शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम जो चलाया जाता है उसमें वैज्ञानिकता की कमी है, आधुनिकता की कमी है। साथ ही साथ बच्चों को जो स्कूलों में सिखाया जाता है तो जो सिखाने के तरीके हैं वह भी काफी अवैज्ञानिक हैं। मतलब ये कि उसका मुख्य उद्देश्य क्या है कि बच्चों को रटाना, ताकि वो ज्यादा से ज्यादा अंक प्राप्त कर सकें। तो मतलब यहां पर यह है कि शिक्षण की जो प्रणाली है या सीखने की जो प्रक्रिया है उसका मुख्य उद्देश्य यहां पर यह है कि कैसे बच्चे ज्यादा से ज्यादा अंक प्राप्त कर सके, यह नहीं है कि बच्चे कैसे नई नई चीजों को सीखें। वहीं शिक्षा बोर्ड में जो अधिकारी हैं तो उन अधिकारियों के अगर नजरियों का परीक्षण किया जाए तो उसमें जमीनी हकीकत का अभाव है। यही कारण है कि जो पाठ्यक्रम तय किए जाते हैं वो टॉप डाउन अप्रोच पाठ्यक्रम होता है। मतलब यहां पर यह है कि एक पाठ्यक्रम को तैयार किया गया और उसे या संपूर्ण राज्य में या संपूर्ण देश में लागू कर दिया गया, जबकि हमें यह पता है कि क्षेत्रगत, आयगत, पोषण स्तर, इन सभी स्तरों पर देश में असमानता मौजूद है। वहीं जो स्कूलों की फंडिंग होती है उस फंडिंग में भी भ्रष्टाचार व्याप्त है और इसी भ्रष्टाचार के कारण यह देखा गया है कि सरकारी स्कूलों में अवसंरचना का अभाव है और मूलभूत अवसंरचना, मतलब कि अगर मैं शौचालय की बात करें तो शौचालय भी कई स्कूलों में उपलब्ध नहीं होते हैं, जिसके कारण जो छात्राएं होती है वह एक समय के बाद स्कूल जाना पसंद नहीं करती है, जो उनके ड्रॉप आउट के संदर्भ में देखा जाता है। वहीं डिजिटल साक्षरता की देश में कमी है और इसी कमी के कारण कोरोना महामारी के दौरान जो ऑनलाइन शिक्षा की प्रक्रिया प्रारंभ की गई तो यह प्रक्रिया अपने पूरे उद्देश्य को प्राप्त करने में इसलिए असफल रही क्योंकि देश में अभी भी डिजिटल साक्षरता की स्थिति अच्छी नहीं है। अब रही बात समाधान की, समाधान क्या हो सकता है? तो समाधान के स्तर पर यह बात कही जाती है कि एक देश एक पाठ्यक्रम को अपनाया जाना चाहिए। तो देखिए, एक देश एक पाठ्यक्रम को अपनाने में कोई दिक्कत नहीं है, जबकि भाषा अलग-अलग हो। मतलब यहां पर है कि एक देश एक पाठ्यक्रम और एक भाषा की अनिवार्यता ना होकर एक देश और एक पाठ्यक्रम हो और भाषा के चयन में स्वतंत्रता रहनी चाहिए। वहीं सीखने सिखाने की प्रक्रिया का विकेंद्रीकरण अत्यंत आवश्यक है। वह इसलिए क्योंकि अभी हमने बात की है क्या कि संपूर्ण देश में क्षेत्रगत असमानता है, आयगत असमानता है और पोषण स्तर में भी असमानता है, खासकर बच्चों के संदर्भ में। तो यकीन जानिए कि ये सारी ऐसी चीजें हैं जिसमें कि अगर अंतर है तो फिर यह सीखने की प्रक्रिया को भी काफी बाधित करता है। मतलब ये कि अगर उच्च पोषण स्तर का कोई बच्चा हो और कोई बच्चा निम्न पोषण स्तर का हो तो दोनों के सीखने की क्षमता अलग-अलग होती है। इसीलिए सीखने सिखाने की प्रक्रिया का विकेंद्रीकरण होना चाहिए, जिसमें कि क्षेत्रगत अंतर, आयगत अंतर और पोषण स्तर पर जो अंतर है उसको ध्यान रखा जाए। वहीं शिक्षण प्रशिक्षण के जो कार्यक्रम है उसमें वैज्ञानिकता और आधुनिकता को शामिल किया जाना चाहिए और डिजिटल साक्षरता को प्रोत्साहित करने की जरूरत है, कागजों में नहीं बल्कि जमीनी स्तर पर। वहीं मिड डे मील कार्यक्रमों के सुचारू संचालन की भी आवश्यकता है, क्योंकि यह देखा गया कि कोरोना महामारी के प्रसार को रोकने के लिए देश के स्तर पर जिस लॉकडाउन की घोषणा की गई थी, तो लॉकडाउन की उस अवधि में मिड डे मील स्कीम लगभग बंद हो चुका था। जब बाद में यह खबर सार्वजनिक हुई, तब सरकार के द्वारा मिड डे मील स्कीम के विकल्प को तलाशा गया और फिर नए सिरे से बच्चों के पोषण स्तर के वृद्धि पर ध्यान दिया गया। वहीं स्कूल की फंडिंग में भी पारदर्शिता को अपनाए जाने की आवश्यकता है। इसका अर्थ यहां पर यह है कि विभिन्न सरकारी स्कूलों को उनके अवसंरचना के विकास के लिए सरकार के द्वारा जितनी भी फंडिंग के प्रावधान है वो उनको पर्याप्त मात्रा में मिले, इसकी व्यवस्था भी किए जाने की आवश्यकता है। तो इस प्रकार अपने इस पहले संपादकीय में हमने जहां स्टार्स प्रोजेक्ट की व्यापकता को देखा, उसकी हमने विशेषताओं को देखा, उसके साथ हमने यह भी देखा कि देश में शिक्षा की क्या सीमाएं हैं, लेकिन उसके साथ हमने उसके समाधान की भी बात की। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है बेस्ट वे आउट, और इसका आधार है आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड या अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का अद्यतन वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक। आईएमएफ ने अपने अद्यतन वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक में यह बात कही है कि कोविड 19 महामारी ने वैश्विक स्तर पर आर्थिक क्रियाकलाप को प्रभावित किया है और आईएमएफ ने यह अनुमान लगाया है कि 2020 ईस्वी में वैश्विक अर्थव्यवस्था में संकुचन होगा और यह संकुचन कितना होगा, 4.4% तक। हालांकि यह जून महीने में जो आईएमएफ के द्वारा अनुमान लगाया गया था 5.2% तक संकुचन का, उससे कम है। वहीं भारत के संदर्भ में आईएमएफ का यह अद्यतन जो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक है वह यह कहता है कि वृद्धि दर का जो संकुचन इस वर्ष होगा वह कितना होगा, 10.3%, जो अत्यंत ही चिंताजनक बात है। वहीं बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में इटली, स्पेन और भारत ही ऐसी अर्थव्यवस्था है जिनके वृद्धि दर संकुचन दोहरे अंक में होने का अनुमान है। वहीं 2020-21 में भारत के ऋण जीडीपी अनुपात के 90% तक पहुंचने का अनुमान है और यह जो वृद्धि होगी 90% तक पहुंचने की, तो उसमें 17% की वृद्धि होगी। एफआरबीएम एक्ट पर गठित एनके सिंह समिति के अनुसार ऋण जीडीपी अनुपात 60% होना चाहिए, जिसमें 40% केंद्र का और 20% राज्य का ऋण जीडीपी अनुपात होना चाहिए। एफआरबीएम एक्ट पर गठित एन के सिंह समिति के अनुसार ऋण जीडीपी अनुपात 60% होना चाहिए, जिसमें 40% ऋण जीडीपी अनुपात केंद्र का और 20% राज्य का ऋण जीडीपी अनुपात होना चाहिए। अब यहां पर यह है कि आईएमएफ ने जो अपना अद्यतन आकलन या लेटेस्ट एस्टिमेशन जारी किया है, तो वह उस समय जारी किया है जबकि भारत की नीति उदारीकृत व्यापार नीति से आत्मनिर्भर नीति की ओर बढ़ रही है। और यह जो आत्मनिर्भरता की ओर भारत की नीति बढ़ रही है, तो कुछ विश्लेषकों का यह कहना है कि यह कहीं ना कहीं संरक्षणवाद की नीति है। संरक्षणवाद की नीति पूर्ण रूप में उदारीकृत नीति के विपरीत होती है, जहां उदारीकृत नीति के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के द्वार खोल दिए जाते हैं, वहीं संरक्षणवाद की नीति के अंतर्गत घरेलू उद्योगों को प्रोत्साहित करने के लिए, उनको संरक्षण देने के लिए आयात को हतोत्साहित किया जाता है। और यहां पर यह बात कही जा रही है कि भारत को बांग्लादेश से सीखने की जरूरत है, और बांग्लादेश से सीखने की इसलिए जरूरत है क्योंकि अगर भारत और बांग्लादेश की तुलना की जाए तो 2020 ईस्वी में बांग्लादेश के प्रति व्यक्ति जीडीपी भारत के प्रति व्यक्ति जीडीपी से ज्यादा होगी। यह सही है कि अगले वर्ष यह स्थिति बदल जाएगी। वहीं यहां यह भी बात कही जा रही है कि 2025 ईस्वी में, मतलब ये जो आंकड़े आपको दिख रहे हैं यह आईएमएफ का अद्यतन वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक का अनुमान है कि 2025 ईस्वी तक पर कैपिटा इनकम के आधार पर अगर हम बांग्लादेश और भारत की तुलना करें तो बांग्लादेश का पर कैपिटा इनकम होगा 2756 डॉलर, वहीं भारत का कितना होगा 2729 डॉलर। मतलब बांग्लादेश थोड़ा ही सही लेकिन भारत से ज्यादा होगा। वहीं आगे संपादकीय में यह बात कही जा रही है कि यह जो अंतर देखा जा रहा है भारत और बांग्लादेश के बीच में, इसका कारण है निर्यात प्रदर्शन। और निर्यात प्रदर्शन किसका ज्यादा अच्छा है? बांग्लादेश का, और वह भी विशेष रूप में किन क्षेत्रों में? वस्त्र और परिधान के क्षेत्रों में। तो भारत के निर्यात में ध्यान दीजिएगा, भारत के निर्यात में जो वृद्धि है वह वृद्धि संतोषजनक नहीं है और इस वृद्धि दर में तेजी हो सकती है। कब? वह तब तेजी हो सकती है जबकि भारत अपने व्यापारिक नीति को और ज्यादा उदारीकृत करे। ठीक है, आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम को अपनाया गया है, तो यह जो कार्यक्रम अपनाया गया है उसके अंतर्गत भारत घरेलू स्तर पर मौजूद जो विनिर्माण की कंपनियां हैं उन विनिर्माण कंपनियों के उत्पादन की क्षमता को प्रोत्साहित करे ताकि वह ज्यादा से ज्यादा उत्पादन कर सके और अंतर्राष्ट्रीय मांग को पूरा कर सके। लेकिन आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम के अंतर्गत जो उदारीकृत व्यापार नीति हमारी दशकों से चली आ रही है उसको हतोत्साहित ना करें, बल्कि उदारीकृत व्यापार नीति को प्रोत्साहित करें। इसके लिए भारत को क्या करने की आवश्यकता है? तो मुक्त व्यापार समझौते में शामिल होने की जरूरत है, सीमा शुल्क में कटौती करने की जरूरत है और ग्लोबल सप्लाई चेन के हिस्सा बनने की जरूरत है। वहीं अगर हम former chief economic adviser Arvind Subramanian की बात अगर करें तो उनके अनुसार कि चीन में मजदूरी दर में वृद्धि हुई। ध्यान दीजिएगा, चीन में क्या हुआ कि चीन में मजदूरी दर में वृद्धि हुई, तो मजदूरी दर में वृद्धि होने का कारण क्या हो सकता है? तो मजदूरी दर में वृद्धि होने का कारण है कि चीन में कुशल श्रमिकों की संख्या बढ़ी है और कुशल श्रमिकों की संख्या बढ़ने के कारण चीन में गैर कुशल श्रमिक आधारित जो उद्योग हैं उन उद्योगों के द्वारा जो निर्यात किए जाते थे उसमें गिरावट देखी गई। और वह कितनी गिरावट देखी गई? 140 बिलियन डॉलर का। तो अब यहां पर यह है कि वस्त्र, परिधान, चर्म और फुटवेयर से संबंधित चीन का जो निर्यात था और उस निर्यात में जो कमी आई, तो फिर इस कमी को पूरा किसने किया? तो इसको पूरा किया बांग्लादेश जैसे देशों ने। तो अब यहां पर हम क्या देख रहे हैं कि जिस कमी को बांग्लादेश ने पूरा किया चीन के इस गैर कुशल श्रमिक आधारित उत्पादन को, क्या उसी तरह के उत्पादन भारत के द्वारा नहीं किया जा सकता है? तो भारत के लिए क्या आवश्यकता है? भारत के लिए यह आवश्यक है कि कोविड 19 महामारी के बाद की इस वैश्विक स्थिति में भारत वैश्विक स्तर पर मौजूद जो विभिन्न कंपनियां हैं उन कंपनियों को अपने यहां मतलब भारत में वो निवेश करे, उसके लिए उन्हें आकर्षित करना है और चीन का एक बेहतर विकल्प बनना है। इसमें कहीं दो राय नहीं कि भारत अगर इस अवसर का लाभ उठाता है तो फिर भारत चीन का एक बेहतर विकल्प बन सकता है। लेकिन इसके लिए आवश्यक है कि भारत संरक्षणवाद से संबंधित नीति को ना अपनाए, बल्कि दशकों से चली आ रही जो उदारीकृत व्यापार की नीति है उसको अपनाए। तो इस प्रकार हमने अपने दूसरे संपादकीय में आईएमएफ के द्वारा जारी अद्यतन जो रिपोर्ट है उस रिपोर्ट पर हमने चर्चा की है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे संपादकीय की ओर, और जो तीसरा संपादकीय है उसका शीर्षक है चिल्ड्रन इन distress और इसका आधार है कोरोना महामारी एवं असमानता। अब कोरोना महामारी ने हर एक क्षेत्र को प्रभावित किया है, लेकिन संपादकीय में ऐसी बात कही गई है कि सबसे ज्यादा जो प्रभावित हुए हैं वह हुए हैं भारतीय बच्चे।
वो कैसे? वो इस तरीके से कि कोविड 19 महामारी के प्रारंभ होने के साथ ही स्कूल को बंद कर दिया गया। स्कूल के बंद होने से बच्चे शिक्षा से दूर हो गए, सीखने की प्रक्रिया से दूर हो गए। वहीं समाज का वह हिस्सा जो वंचित है और उनके पोषण स्तर को बनाए रखने के लिए जिस मिड डे मील कार्यक्रम को प्रारंभ किया गया है, तो वह वंचित बच्चे इस प्रकार के पोषण से संबंधित कार्यक्रम से भी वो दूर हो गए। उसके अलावा जो आर्थिक गतिविधियां अत्यंत ही सीमित हो गईं, उससे दैनिक आधार पर जीवन यापन करने वाले परिवारों के समक्ष न केवल रोजगार की समस्या खड़ी हुई, बल्कि आय की भी समस्या खड़ी हुई है। और उसका दुष्परिणाम क्या देखा गया? उसका दुष्परिणाम देखा गया बाल श्रम में बढ़ोतरी, बाल विवाह में बढ़ोतरी और दुर्व्यापार या ट्रैफिकिंग में बढ़ोतरी। बाल श्रम में इस बढ़ोतरी ने कोरोना वायरस संक्रमण के जोखिम के दायरे में बच्चों को प्रत्यक्ष रूप से ला दिया। वहीं एक चाइल्ड लाइन, जो एक नेशनल हेल्पलाइन है, के अनुसार लॉकडाउन की अवधि में बच्चों के तनाव से संबंधित 27 लाख कॉल्स आए और अप्रैल से अगस्त के बीच में बाल विवाह के 10,000 मामले सामने आए। अब जबकि अनलॉक की प्रक्रिया तेज हो गई है, तो जो लेबर कॉन्ट्रैक्टर हैं वो गांव की ओर जाएंगे और सस्ते श्रम को खोजने का प्रयास करेंगे और इस प्रक्रिया में फिर बाल श्रम में बढ़ोतरी होगी। वहीं गृह मंत्रालय ने ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट से संबंधित नेटवर्क के निर्माण के लिए राज्यों को दिशा निर्देश जारी किए, परंतु कई राज्यों ने, जैसे कि महाराष्ट्र, यूपी, छत्तीसगढ़, हरियाणा, इन्होंने इसका पालन ही नहीं किया है। अब राज्य सरकारों की इस कमी को बाल अधिकार संगठन, शिक्षकों और समुदायों के द्वारा दूर किए जाने का प्रयास किया जा रहा है। अब जैसे एक उदाहरण देखें, पश्चिम बंगाल के 24 परगना में एक हेडमास्टर के द्वारा लड़कियों का एक अनौपचारिक नेटवर्क बनाया गया है, जिसका उद्देश्य है बाल विवाह को रोकना। अब देखिए, इस तरह के जो प्रयास हैं, उस प्रयास से शत प्रतिशत सफलता तो नहीं मिल सकती है, परंतु अगर ये प्रयास जारी रहते हैं तो फिर बाल विवाह जैसी जो घटनाएं होती हैं उसमें जरूर कमी हो सकती है। अब हमें यह पता है कि समाज में आज भी गरीबी के रूप में, जाति के रूप में और प्रथम पीढ़ी प्रशिक्षु, मतलब ये कि जो अनपढ़ माता-पिता हैं उनके बच्चे जब पढ़ने जाते हैं तो उस आधार पर भेदभाव मौजूद है। और कोविड 19 महामारी के दौरान यह जो भेदभाव है उसमें और बढ़ोतरी हुई है।
और कोविड 19 महामारी ने न केवल सीखने की प्रक्रिया को बाधित किया है, बल्कि जो लोग हैं उनके समक्ष रोजगार के जो अवसर है वह भी सीमित हुए हैं और गुणवत्ता युक्त जो जीवन है उसमें भी गिरावट देखी गई है। और अगर यह लंबे समय तक जारी रहता है तो समाज दशकों पीछे जा सकता है। तो वर्तमान समय में कई चुनौतियां मौजूद हैं जो राजनीतिक क्षेत्र में, सामाजिक क्षेत्र में, सांस्कृतिक क्षेत्र में, धार्मिक क्षेत्र में मौजूद हैं। और इसका सबसे ज्यादा जो प्रभाव है वो किस पे पड़ रहा है? वह पड़ रहा है बच्चों पे। तो बच्चों पे इस प्रभाव को कम करने के लिए जो राज्य की सरकारें हैं उनके द्वारा जिला, ब्लॉक और ग्रामीण स्तर पर निगरानी की जाए। निगरानी इस बात की हो कि जो स्कूल छोड़ने की दर है उसमें तेजी ना हो, जो परिवार जिनको सहायताएं मिलनी चाहिए, आर्थिक सहायताएं मिलनी चाहिए, वो सहायताएं उनकी सतत रूप से जारी रहें। और फिर वही बाल तस्करी में वृद्धि ना हो, इसके लिए पुलिस और नागरिक समाज दोनों अपने स्तर से निगरानी करें। तो इस प्रकार हमने तीसरे संपादकीय में कोरोना महामारी के कारण बच्चों पर जो प्रभाव पड़ रहा है उस पर हमने विस्तृत चर्चा की। अब हम बढ़ते हैं आज के प्रश्न की ओर। ये रहा आज का प्रश्न, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला, स्टार्स प्रोजेक्ट के अंतर्गत संपूर्ण देश को शामिल किया गया है। दूसरा, स्टार्स प्रोजेक्ट से संबंधित लागत में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से सहायता प्राप्त करने का भी प्रावधान है। उपर्युक्त में से असत्य कथन है। ए केवल पहला, बी केवल दूसरा, सी पहला और दूसरा, डी इनमें से कोई नहीं। तो कमेंट सेक्शन में आपके जवाब का इंतजार रहेगा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.